तो कहीं सारे बत्तों का ये प्रश्ण होता है कि दीब को कितनी बार घुमाया जाए तो इसके बारे में हम आपको बता देते हैं सकनपुरान आदी में इसका वर्णन आता है जिसमें ब्रह्मा जी ने नारज जी को इस बारे में बताया कि दीपदान या हमेशा के लिए इसका नियम बना लिजे दीप जो है भगवान के चरणों में चार बार गुमाया जाता है एक, दो, तीन, चार उसके बाद वही दिया दो बार भगवान के नाभी और वक्ष थल के स्थान पर गुमाया जाता है एक, दो फिर वही भगवान के मुख पर गुमाया जाता है एक, दो, तीन तीन बार मुख मंडल पर और फिर वही दिया भगवान के पूरे विग्रह पर, पूरे शरीर पर साथ बार एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ ऐसे करके और फिर तुलसी के पौधे के नीचे उस दिये को रख दें इसे कहते हैं दीबदान कर देना या फिर कहीं दीवार पर लख दें बोले दीबदान होगे